यह कितना अमेजिंग रहेगा न कि अगर आपको सिर्फ कुछ चीज़े टाइप करनी और आपका पूरा का पूरा वीडियो एडिट हो जाएगा उसी टाइप किये हुए टेक्स के हिसाफ से जब मुझे इस चीज़ के बारे में पता लगा तो definitely मैं काफी जादा surprise था जी हाँ काफी सारे ऐसे AI टूल्स है जो इस चीज़ के ओपर अलड़ी काम कर रहे हैं कुछ चीज़ के ओपर मैं अलड़ी वीडियो कर चुका था recent past में पर काफी खुशी होती जब giants like adobe इस तरीके के ओपर काम करते हैं and they share the updates कि क्या चल रहा है इस particular चीज़ मैं जल्दी से लाइक कर दो कर दिया लाइक चलो बताता हूं क्या है यह amazing feature आपको पता ने जब मैंने आपको मिड जनी के बारे में 5 लाइक के बारे में बताया था जहां पर आप कुछ text लिखते हैं और उसके सबसे किमें generate हो जाती है कितना amazing होगा ना जब आप ऐसे text लिखेंगे और आपका जो वीडियो है वो उसी तरीके से काम करने लगेगा पहला feature is definitely जहां पर जिस तरीके का वीडियो करना चाहते हैं जस वहां पर टेक्स लिखिए एंड AI बिल स्टार्ट वरकिंग और एक पटिकलर वीडियो रॉव फाहल है उसको आपको एडिट करना है इस पर्टिकलर लुक के हसाब से बस लुक को डिसक्राइब कर दो और वो आटमांट क्रियेटर है आप समझते हैं A-Rolls B-Rolls के बारे पर जब पूरे टॉकिंग शॉट्स होते हैं इस तरीके कि उसको बोला जाता है A-Rolls पर जब किसी चीज के वीडियो को रिकॉर्ड करके वहां पर डालते हैं that is B-Rolls AI tools और अभी के software में will actually automatically analyze करेगा, detect करेगा और B-Rolls ध script डालते हैं तो वह आपको पूरा का पूरा storyboard बना के दे देगा कैसी चीज कैसी दीखेगी animated form काफी crazy उसी के अलावा कर आपको Adobe Sensei के बारे में नहीं मालूम है, you will actually be able to do a lot more in text-based editing, example के तौर पर मालो आपके पास में एक video है, जहां पर जब आप वीडियो के editing करते हैं, आप आपको किसी चीज को हटाना है, you can remove that, अगर वहाँ पर वीडियो में बीच में pause होते हैं, तो तीन dot के द्वारा denote किये जाते हैं, उनको आप डिरेकले हटा सकते हैं, जो बीच में गाप है, वो within seconds आप edit कर पाएंगे, उसके के अलावा, there is a lot more in text-based editing, जिसके ओपर में आगे future वाले episodes में जरूर बताने वाला हो detail में, पर Adobe Sensei के द्वारा, आप सिफ text को use करते हुए, काफी कुछ कर पाएंगे in your Adobe software, तो अगर आप Adobe Premiere Pro की user हैं, future में, बहुती निया future में, आपके पास में काफी amazing AI features आने वाले हैं, जो उस particular tool को और भी amazing बना देगाना है, and I am sure जैसे जैस to be very very helpful for you as a content creator, as a video editor, बाकी मैं आपको दुबारा यही बताना चाहूँ का, AI tools आपके लिए डरने के लिए नहीं हैं, but this is something जो आपको regularly अपने आपको upgrade करना पड़ेगा इस particular चीज में, क्योंकि अगर आप यह चीज यूज नहीं करोगे, तो उन लोगों से in comparison जो चीज को use कर आता है जाने के पहले, लाइक जिरो कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को पेकिस वाइना बाकी मैं मिलोगा आपको नेक्स वीडियों के लिए टेक के लिए and keep hustling.